Indresh अपने YouTube channel Indresh GS classes में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, आप लोगों की क्लास जो CDP की चलती थी वह क्लास स्टार्ट हो चुकी है। आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा क्या करिए, वीडियो को शेयर करिए और चैनल को क्या कर लीजिए, सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, यह class UP TET, C TET, super TET, Bihar की जो टीचिंग टीचर की वैकेंसी आ रही है, लगभग एक से डेढ़ लाख दो लाख जो भी वैकेंसी आ रही है, उन सभी एग्जाम के लिए क्या है, महत्वपूर्ण है। तो आप लोग अपने फ्रेंड, अपने मित्र को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और ज़्यादा से ज़्यादा क्या करिए, सपोर्ट करिए। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज की पहली क्लास। ठीक, और पहला क्वेश्चन भी। ठीक, तो आप लोग वीडियो को क्या कर देंगे, एक बार शेयर कर देंगे। ठीक, बताइए, पहला क्वेश्चन देखिए आप लोगों को सामने है। कह रहा है कि ग्रंथियों के आधार पर व्यक्तित्व के विभिन्न प्रकारों की चर्चा किसने की थी। मतलब ग्रंथ के आधार पर जो हमारे व्यक्तिगत व्यक्तित्व के विभिन्न प्रकारों की चर्चा किसने की थी, तो यह कौन थे, क्रेश्मर साहब। इसको आप लोग नोट्स में, एक शॉर्ट नोट्स में लिखिएगा एक लाइन में कि ग्रंथियों के आधार पर जो व्यक्तित्व के विभिन्न प्रकार थे उसकी चर्चा किसने की थी, क्रेश्मर साहब ने की थी। कौन थी, क्रेश्मर साहब ने की थी। ठीक है, बस इतना ही इसको याद रखना है। चलिए आगे आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर टू देखिए क्या करा। क्वेश्चन नंबर टू कह रहा है कि निम्नलिखित निम्नलिखित मापन के स्तरों में सबसे अच्छा कौन है। निम्नलिखित मापन के स्तरों में सबसे अच्छा मापन कौन है। नामिक मापन होता है, या अनुपात में किसी चीज़ को मापा जाता है वो होता है, या क्रमिक माप मापन होता है, क्रम के आधार पर जो होता है, या अंतराल के, या इसे अंतराल के बाद, ठीक, या अंतराल वाला। तो कौन सा मापन सबसे अच्छा मापन होता है, तो बताइए, बताइए फटाफट। ए है, बी है, सी है या डी है, बताइए। मैं देख रहा हूँ कौन कौन लोग बता रहे हैं, कौन कौन। तो सबसे अच्छा जो है अनुपातिक मापन क्या होता है, सबसे अच्छा होता है। कौन सा अनुपात वाला मापन जो हमारा क्या होता है, सबसे अच्छा रहता है। इसमें क्या होता है, दो या दो से अधिक तथ्यों को हम लोग क्या करते हैं, मापन के लिए अनुपात का प्रयोग करते हैं। इसमें दो या दो से अधिक, एक या दो या दो से अधिक लोगों को क्या किया जाता है, इस मापन में उपयोग किया जाता है अनुपात वाले में। और इस मापन में त्रुटि की संभावना बहुत न्यूनतम होती है। ये भी याद रखिएगा, जो त्रुटि की संभावना होती है, त्रुटि की संभावना बहुत कम होती है। ठीक है, इसलिए सबसे बेहतरीन और सबसे अच्छा मापन हमारा कौन सा है, अंतराल अनुपात मापन। ठीक है, आगे अगला क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहा है, कह रहा है कि एक परिस्थिति में अर्जित ज्ञान का दूसरा परिस्थिति में उपयोग कहलाता है। एक परिस्थिति में अगर आप किसी अर्जन ज्ञान को दूसरी परिस्थिति में अर्जन कर रहे हैं, उपयोग कर रहे हैं उसका, तो जैसे आप साइकिल चलाना सीख लिए, ठीक है, साइकिल चलाना सीख लिए, ठीक, साइकिल आपको आ गई, ठीक है, तो आप बाइक चला रहे हैं, तो बाइक में भी आप इसी का कुछ पार्ट क्या कर रहे हैं, अर्जित ज्ञान को क्या कर रहे हैं, यूज कर रहे हैं। तो यह क्या कहलाता है, सीखने का हस्तांतरण कहलाता है। एक रूप से दूसरे रूप में जिस चीज़ का हस्तांतरण होता है उसको कहते हैं सीखने में हस्तांतरण, ठीक है, सीखने में हस्तांतरण, ठीक, समझ में आ गया होगा। चलिए आगे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर हम लोग का फोर्थ। क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या करा है, क्वेश्चन नंबर फोर्थ करा है कि सीखने में सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ कौन सा है। सीखने के लिए जो है, जानने के लिए, सीखने के लिए सबसे सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ क्या है, बताइए फटाफट बता दीजिए कौन सा है फोर्थ का। तो सीखने का मुख्य उद्देश्य बालक के क्या होता है, व्यवहार, व्यवहार में परिमार्जन। क्या होता है, व्यवहार में परिमार्जन। सीखने का सर्वाधिक उपयुक्त अर्थ क्या होता है, उसके व्यवहार में परिमार्जन, परिमार्जन क्या हुआ, ठीक है, इसका मुख्य उद्देश्य होता है, ताकि वो परिस्थितियों के अनुरूप जो हो खुद को क्या कर सके, समायोजित कर सके, समायोजित स्किल का क्या कर सके, विकास हो सके, ठीक है, उसके व्यवहार में क्या होता है, ये सबसे बेहतरीन ऑप्शन हमारा सी है। आगे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे फिफ्थ। चलिए बताइए, अधिगम से संबंधित किसी विद्यार्थी की समस्या का सबसे अच्छा उपचार क्या है। अधिगम से संबंधित किसी विद्यार्थी की समस्या का सबसे अच्छा उपचार क्या है। कठोर परिश्रम का सुझाव, ग्रंथालय में निरीक्षित अध्ययन, निजी शिक्षण का सुझाव या निदानात्मक शिक्षण। बताइए इस चारों में से कौन सा राइट आंसर है। इसका क्या हो जाएगा, समस्या का उपचार हम किस में करते हैं, निदान में। निदान शिक्षण में क्या करते हैं, इसमें समस्या का हम लोग क्या करते हैं, उपचार करते हैं। क्या करते हैं, उपचार कर, उपचारात्मक में समस्या को जानने के लिए समस्या का सबसे अच्छा उपचार कौन सा है, निदानात्मक शिक्षण। इसमें हम किसी समस्या का क्या करते हैं, निदान करते हैं। उपचार में क्या करते हैं, उपचार में हम किसी समस्या को जानने की कोशिश करते हैं, ठीक है, फिर उसके बाद उसका क्या करते हैं, निदान करते हैं। चलिए आगे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर आपका सिक्स है। देखिए क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या कर रहा है, बिने साइमन परीक्षण द्वारा मापन किया जाता है। तो जो बिने साइमन साहब थे, इन्होंने परीक्षण का मापन किया था, बताइए किस पर किया था। तो इन्होंने जो है किस पर किया था, विशिष्ट बुद्धि पर किया था। किस पर किया था, विशिष्ट बुद्धि पर। इन्होंने विशिष्ट व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण का मापन बिने साहब ने इन्होंने कब किया था, तो 1905 में। ये भी याद रखिएगा कब किया था, तो 1905 में। बस इतना याद रखना है, 1905 में। वैज्ञानिक यह एक क्या थे, मनोवैज्ञानिक थे, ठीक, क्या थे, यह एक मनोवैज्ञानिक थे, याद रखेंगे आप लोग। चलिए आ जाइए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवेंथ बता दीजिए। क्वेश्चन नंबर सेवेंथ आप लोगों के सामने है। अंतर्दृष्टि, अंतर्दृष्टि सूझ द्वारा सीखने के सिद्धांत में कोहलर ने प्रयोग किया था। अंतर्दृष्टि जो सूझ वाला है, कोहलर साहब ने इसका सिद्धांत कौन दिया था, अंतर्दृष्टि सूझ या अंतर्दृष्टि सिद्धांत का प्रतिपादन गेस्टाल्ट मनोवैज्ञानिक द्वारा दिया गया था। किस, गेस्टाल्ट मनोवैज्ञानिक द्वारा। इनमें कोहलर ने इसमें क्या करते हैं, कोहलर साहब ने अपने प्रयोग में सुल क्या था, सुल्तान क्या था बताइए, सुल्तान नामक एक क्या था, वन मानुष था। सुल्तान नामक क्या था, एक वन मानुष था। सुल्तान नामक क्या था, एक वन मानुष था। इस तरह से इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, बी पार्ट हमारा बिल्कुल क्या होगा, सत्य होगा। ठीक है, बी पार्ट क्या होगा, बिल्कुल सत्य हो जाएगा। आ जाइए क्वेश्चन नंबर एट्थ बताएंगे। क्वेश्चन नंबर एट्थ देखिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर एट्थ कह रहा है कि आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत द्वारा प्रतिपादित किया गया। जो आवश्यकता का पदानुक्रम सिद्धांत है किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया, वाटसन साहब के द्वारा, कोहलर किसके द्वारा, मैक्सलो के द्वारा या पावलो के द्वारा? बताइए यह किसके द्वारा क्या किया गया, प्रतिपादित किया गया। तो आवश्यकता का जो पदानुक्रम पदानुक्रम सिद्धांत जो है अब्राहम मैस्लो के द्वारा किया गया था। किसके द्वारा, अब्राहम मैस्लो के द्वारा क्या किया गया था, यह किया गया था। और यह कब किया गया था, तो उन्नीस सौ चौवन में यह किया गया था। ठीक है, याद रखिएगा आवश्यकता का जो पदानुक्रम सिद्धांत है वह मैस्लो द्वारा उन्नीस सौ चौवन में किया गया था। ठीक, कब, उन्नीस सौ चौवन में किया गया था। इस सिद्धांत के अनुसार जो सिद्धांत या था पदानुक्रम का सिद्धांत, इसके अनुसार जो है मनुष्य जीवन में अपने अस्तित्व के लिए किसी वस्तु की कमी का अनुभव करता है तो उसे प्राप्त करने के लिए प्रेरित होता है। क्या करता है, अगर आपके जीवन में किसी चीज़ की कमी है तो आप क्या करेंगे, उसे प्राप्त करने के लिए क्या होते हैं, प्रेरित होते हैं। यही हमारा क्या करता है, आवश्यकता का पदानुक्रम। आवश्यकता, हमें किसी चीज़ की भूख है, लालसा है, तो हम उसे क्या करेंगे, पाने की इच्छा रखेंगे। ठीक, क्या रखेंगे, पाने की इच्छा रखेंगे। मैक्सलो साहब जो थे, जो मनोवैज्ञानिक थे, इन्होंने पांच आवश्यकताओं को क्या करता है, चिन्हित किया था। ठीक है, क्या पांच आवश्यकताओं के, जिसमें सबसे नीचे क्या आता है हमारा शारीरिक, क्या आता है, शारीरिक। ठीक है, मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पे, ठीक है, याद रखिएगा आप लोग, शारीरिक, ठीक, सबसे लास्ट में। उसके बाद क्या आता है, सुरक्षा। ठीक है, शारीरिक के बाद क्या आती है, सुरक्षा। ठीक, सुरक्षा के बाद क्या आता है, सामाजिक। ठीक है, सामाजिक, ठीक है, समाज हमारा। फिर उसके बाद क्या आता है, क्या आता है, आत्मभूति और सम्मान आता है। क्या आता है, आत्मभूति और सम्मान। फिर क्या आता है, आत्मभूति आती है। ठीक, चलिए आगे चलते हैं। नेक्स्ट हमारा क्या क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे कौन सा, नाइन्थ बताइए। नाइन्थ क्या कह रहा है, देखिए नाइन्थ क्या कह रहा है, नाइन्थ कह रहा है कि मनोवैज्ञानिक मनोविज्ञान का शिक्षा के क्षेत्र में सबसे बड़ा योगदान क्या था। जो मनोविज्ञान था उसका शिक्षा के क्षेत्र में सबसे बड़ा योगदान क्या था, तो यह जो क्या था, विषय केंद्रित शिक्षा, शिक्षक केंद्रित शिक्षा या जो है क्रिया केंद्रित शिक्षा। तो यह क्या था, बाल केंद्रित था। क्या था, बाल केंद्रित था। ठीक है, क्या था, एक मिनट, ठीक, थोड़ा सा ऊपर कर लेते हैं। तो सबसे बड़ा योगदान क्या था, बाल केंद्रित शिक्षा था। ठीक, क्या था, बाल केंद्रित शिक्षा। ठीक, बाल केंद्रित शिक्षा। ठीक है, हमेशा जो शिक्षा होनी चाहिए वह हमेशा बालक के अनुसार होना चाहिए, ना कि पाठ्यक्रम के अनुसार होना चाहिए, ना ही शिक्षक के अनुसार होना, ना ही क्रिया के अनुसार होना चाहिए। ठीक है, तो यह जो है सबसे बड़ा योगदान था। ठीक है, चलिए आ जाइए नेक्स्ट चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आप टेन बताएंगे। कह रहा है क्वेश्चन नंबर टेन कि कुर कुर्ट लेविन, कुर्टे, कुर्ट लेविन के अनुसार जो समूह में जो परिवर्तन होता है, ग्रुप में अगर कोई समूह है, अगर उसमें कोई चेंजेज हो रहा है तो उन्हें क्या कहेंगे? परस्परता कहते हैं, रचनात्मक, रचनात्मकता कहते हैं, गतिशीलता कहते हैं या संगीत कहते हैं। बताइए टेंथ का, टेंथ का राइट आंसर क्या आ जाएगा? तो उसमें क्या हो रही है? गतिशीलता। क्या कहेंगे उसे? गतिशीलता कहते हैं। क्या कहते हैं? अगर किसी ग्रुप में चेंजेज हो रहे हैं, परिवर्तन हो रहे हैं, ठीक, आप कोई ग्रुप बनाए हैं, ठीक, आप उस ग्रुप में क्या करें, चेंज कर रहे हैं, तो वह क्या गतिशीलता कहलाता है। क्या कहलाता है? गतिशीलता कहलाता है। सी पार्ट क्या हो जाएगा? बिल्कुल सत्य हो जाएगा। नेक्स्ट आ जाइए क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ बता दीजिए। क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ देखिए कह रहा है विशेष, विशेष रूप से ज़रूरतमंद, ज़रूरतमंद बच्चों की शिक्षा का प्रबंध होना चाहिए। विशेष रूप से जो ज़रूरतमंद बच्चों की जो शिक्षा का प्रबंध होना चाहिए दूसरे सामान्य बच्चों के साथ, विशेष विद्यालयों में विशेष बच्चों के लिए विकसित विधियों द्वारा, या विशेष विद्यालयों में, या विशेष विद्यालयों में विशेष शिक्षकों द्वारा। बताइए कौन सा जो विशेष रूप से ज़रूरतमंद बच्चों की शिक्षा का प्रबंध दूसरे सामान्य बच्चों के साथ, या विशेष विद्यालय में विशेष बच्चों के लिए विकसित, या विशेष विद्यालय में या विशेष विद्यालयों में विशेष शिक्षकों द्वारा। तो सबसे इसका राइट आंसर जो हो जाएगा क्या? सामान्य, दूसरे सामान्य बच्चों के साथ होना चाहिए, तभी हमारा क्या हो जाएगा, समावेशी शिक्षा का जो हमारा एन ई पी 2020 आया है वह भी हमारा कहता है सबको क्या है, एक समान शिक्षा देनी चाहिए। तो यह अलग इनके लिए कोई प्रबंध नहीं करना, जो सामान्य बच्चे होते हैं उन्हीं के साथ इनकी क्या करनी चाहिए, शिक्षा प्रोवाइड करना चाहिए। ठीक है, आ जाइए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ हम लोगों के सामने, और वीडियो को आप लोग क्या कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। अगर आप लोगों को मज़ा आ रहा है पढ़ने में तो वीडियो ज़रूर शेयर करिए और सपोर्ट भी किया करिए ज़्यादा से ज़्यादा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आप लोग ट्वेल्थ बताइए। The conditions of learning, the condition of learning पुस्तक के लेखक कौन है? तो द कंडीशन ऑफ लर्निंग पुस्तक के लेखक हैं कौन है? V F Skinner, R M Gagne, I P Pavlov या ई एल थार्नडाइक। तो कौन है? तो बारह का राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा, बी पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा, आर आर एम गेने। कौन है? आर एम गेने साहब है। द कंडीशन ऑफ लर्निंग पुस्तक के लेखक कौन है? आर एम गेने साहब। ठीक है, याद रहेगा ना। इसकी जो है, इसकी जो है रचना जो लिखे कब थे? तो 1970 में। कब लिखे थे ये भी याद रख लीजिएगा, कब लिखे थे? तो 1970 में इसकी क्या किए थे, इसको लिखे थे। अपनी पुस्तक में 8 प्रकार के अधिगम परिस्थितियों का इन्होंने भी इसमें क्या किया था, वर्णन किया था। ठीक है, चलिए आगे आ जाते हैं। क्वेश्चन नंबर आप 13 बता दीजिए। क्वेश्चन नंबर 13 देखिए क्या कह रहा है। क्वेश्चन नंबर 13 कह रहा है सीखने की प्रक्रिया में सीखने का हस्तांतरण क्या कहलाता है? सकारात्मक, नकारात्मक, शून्य या ये सभी। इतनी बार ये क्वेश्चन देखिए रिपीट रिपीट घूम घूम के हर एक प्रैक्टिस सेट में घूम घूम के आ रहा है। तो क्या कहलाता है? सकारात्मक। किसी कोई चीज़ आप सीख रहे हैं और उसमें क्या हस्तांतरण कर रहे हैं तो यह क्या कहलाता है हमारा? सकारात्मक। ये क्या होता है? सकारात्मक। क्या कहलाता है? सकारात्मकता, नकारात्मक, ये सकारात्मक भी हो सकता है, नकारात्मक भी हो सकता है, शून्य भी हो सकता है। तो अर्थात राइट आंसर क्या आ जाएगा हमारा?
तो राइट आंसर इस तरह से देखा जाए तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा, डी पार्ट आ जाएगा। क्या आ जाएगा, डी पार्ट आ जाएगा। सकारात्मक हस्तांतरण भी होता है, नकारात्मक भी हो सकता है, शून्य हस्तांतरण हो सकता है, क्षैतिज हस्तांतरण भी होता है, ऊर्ध्व हस्तांतरण भी होता है, द्विपार्श्विक हस्तांतरण भी माना जाता है, ठीक है। तो ये हमारा राइट आंसर क्या आ जाएगा, क्या आ जाएगा, ए सभी आ जाएगा, ठीक है। आगे चलिए क्वेश्चन नंबर कौन सा बताएंगे, चौदह। क्वेश्चन नंबर चौदह क्या करा, करा कक्षा शिक्षण में पाठ्य प्रस्तावना सोपान सीखने के लिए नियम पर आधारित है। जो कक्षा शिक्षण में पाठ्य प्रस्तावना सोपान सीखने के लिए किस नियम पर आधारित है? प्रभाव का नियम, सादृश्यता का नियम, तत्परता का नियम या सहचर्य का नियम? तो किस, तो तत्परता का नियम। इसमें सबसे राइट आंसर क्या आ जाएगा हमारा, सी पार्ट हमारा क्या हो जाएगा, बिल्कुल सत्य हो जाएगा। सीखने में जो है तत्परता का नियम हमारा क्या हो जाएगा, राइट हो जाएगा। कौन दिए थे, जो थॉर्नडाइक साहब ने दिए थे। कौन दिए थे, थॉर्नडाइक। नेक्स्ट चलते हैं अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह बताएंगे आप लोग। क्वेश्चन नंबर पंद्रह देखिए क्या करा, थोड़ा सा ब्लर है, एडजस्ट कर लीजिएगा। मनुष्य की बुद्धि आगे की पीढ़ियों में संक्रमित होती है का कार्य इस जन्मजात योग्यता के विकास के लिए उपयुक्त परिस्थितियों का निर्माण करना है। तो क्या हो जाएगा, जलवायु, वातावरण, मौसम या क्षेत्र? बताइए आप लोग। पंद्रह का राइट आंसर क्या, तो क्या होता है, वंशानुक्रम द्वारा मनुष्य की बुद्धि आगे की पीढ़ियों में संक्रमित हो तो वातावरण का कार्य इस जन्मजात योग्यता, तो क्या होगा, वातावरण हमारा क्या आ जाएगा, बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक है, बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक है। तो हमारा सी पार्ट क्या होगा, बिल्कुल सत्य हो जाएगा। आगे आएंगे question number sixteen. Question number sixteen कह रहा है कि शारीरिक वृद्धि और विकास को कहते हैं। जब आपकी शारीरिक वृद्धि हो रही है और विकास को क्या कहते हैं, तत्परता कहते हैं, अभिवृद्धि कहते हैं, अनुवांशिकता कहते हैं या गतिशीलता कहते हैं। बताइए सिक्सटीन का राइट आंसर। तो इसे क्या कहा जाता है, आनुवांशिकता कहा जाता है, ठीक है। क्या कहा जाता है, आनुवंशिकता कहा जाता है। शारीरिक वृद्धि और विकास को हम लोग क्या कहते हैं, आनुवंशिकता कहते हैं, याद रहेगा ना। चलें आगे, आनुवंशिकता द्वारा मनुष्य की जो वृद्धि आगे की पीढ़ियों में क्या होती है, संक्रमित होती है। वातावरण का कार्य इस जन्मजात क्या होगा, आनुवंशिकता के बारे में तो जो, ठीक है, तो राइट आंसर हमारा क्या जाएगा, डी। चलिए आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन बताइए। सेवनटीन क्या करा, अधिगम, अधिगम में ने प्रभाव का नियम दिया था। अधिगम में ने प्रभाव का नियम किसने दिया था, जो प्रभाव का नियम है तो उसको किसने दिया था, थॉर्नडाइक साहब ने दिया था, ठीक है। अधिगम में जो प्रभाव का नियम है वो थॉर्नडाइक द्वारा क्या किया गया था, दिया गया था। तो राइट आंसर इसका क्या आ जाएगा, डी पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर एटीन बताइए। क्वेश्चन नंबर एटीन क्या करा, बालक मनोविज्ञान के आधार पर कौन सा कथन सर्वोत्तम है। जो बाल मनोविज्ञान के आधार पर कौन सा कथन हमारा सत्य है। प्रत्येक बच्चा विशिष्ट होता है, जरूरी नहीं है कि प्रत्येक बच्चा विशिष्ट हो, कुछ बच्चे विशिष्ट होते हैं ये भी जरूरी नहीं है, कुछ बच्चे, सारे बच्चे एक जैसे होते हैं, कुछ बच्चे एक जैसे होते हैं। तो बताइए इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा, अट्ठारह का। प्रत्येक बच्चे क्या होते हैं, अपने आप में, अपने आप में खुद में क्या होते हैं, एक विशेष होते हैं, एक विशिष्ट होते हैं, ठीक है। उनकी अलग क्या होती है, एक विशिष्टता होती है, ठीक है। आगे चलें तो राइट आंसर ए पार्ट बिल्कुल सत्य। चलिए आगे आ जाइए, क्वेश्चन नंबर आप बता दीजिए कौन सा, उन्नीस। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि भाषा विकास का सिद्धांत नहीं है, इसमें जो भाषा विकास का सिद्धांत है कौन सा नहीं है? अनुबंधन का सिद्धांत, अनुकरण का सिद्धांत, अतिरिक्त शक्ति का सिद्धांत, परिपक्वता का सिद्धांत। तो इसमें जो है अनुबंधन का सिद्धांत भी है, अनुकरण का भी सिद्धांत होता है और परिपक्वता का सिद्धांत होता है, अतिरिक्त का कोई सिद्धांत नहीं होता। तो राइट आंसर हमारा क्या हो जाएगा? यही बिल्कुल हमारा सही हो जाएगा, क्योंकि हमसे इसमें क्या पूछा था? नहीं है, भाषा विकास का नहीं है पूछा था, तो नहीं का आंसर हमेशा क्या देंगे? नहीं में देंगे। तो राइट आंसर इसका भी सी पार्ट हमारा बिल्कुल सत्य हो जाएगा। भाषा विकास के बाकी तीनों सिद्धांत होते हैं। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी बताइए, शारीरिक विकास का क्षेत्र है, जो हमारे शारीरिक विकास का क्षेत्र क्या है? समायोजन, अभिप्रेरण, स्मृति या स्नायुमंडल, बताइए कौन सा है? तो स्नायुमंडल। स्मृति से हमारे शरीर का विकास तो होता नहीं, अभिप्रेरण मोटिवेशन से भी हमारे शरीर का विकास नहीं होता, समायोजन से भी नहीं होता, तो स्नायुमंडल से हमारे शरीर का क्या होता है? विकास बिल्कुल होता है। ठीक है, चले आगे, चलिए फटाफट। आज का पेपर कुछ आसान लग रहा है, कुछ क्वेश्चन तो किए हुए हैं इसी में से जो है इतने हम लोग प्रैक्टिस किए, चार पांच क्वेश्चन आप लोगों के किए हुए थे। जो कोहलबर्ग के अनुसार किस अवस्था में नैतिकता बाह्य कारकों द्वारा निर्धारित होती है? कोहलबर्ग के अनुसार जो हमारी इन्होंने क्या बताया था, इन्होंने तीन स्तर बताया था, इन्होंने तीन स्तर बताया था और प्रत्येक के जो है दो दो क्या बताए थे, अवस्थाओं को बताया था। ठीक है, टोटल छः अवस्थाएं बताई थी इन्होंने। ठीक है, तो इन्होंने क्या नैतिकता बाह्य कारकों द्वारा निर्धारित तो पूर्व पारंपरिक अवस्था, पारंपरिक अवस्था, पश्चात पारंपरिक अवस्था। तो इसका राइट आंसर क्या आ जाएगा? ए पार्ट, पूर्व पारंपरिक अवस्था। ये हमारी तीन स्तर इसके बताए थे, एक पारंपरिक, एक पूर्व पारंपरिक, एक पश्चात पारंपरिक। ठीक है, तो ए पार्ट इसका क्या आ जाएगा? सत्य हो जाएगा। नैतिकता बाह्य कारकों द्वारा क्या होती है? निर्धारित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है ट्वेंटी टू। देखिए दो ऑप्शन दिख रहे हैं, दो ऑप्शन अभी हम करते हैं। ठीक है, विकास के सिद्धांत के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? गलत की बात करें, विकास एक क्या होता है? परिमाणात्मक प्रक्रिया है जिसका ठीक ठीक मापन किया, तो विकास का क्या ठीक ठीक मापन किया जा सकता है? तो यही हमारा गलत हो गया। पहला ही इसका ठीक ठीक मापन नहीं किया जा सकता है। तो हमसे क्या पूछा था, क्या गलत है? ठीक है, गलत क्या है? तो यही हमारा गलत है, तो यही राइट आंसर हो गया, देखने की जरूरत ही नहीं दो ऑप्शन। बाकी बच प्रत्येक बच्चे के विकास के चरणों से गुजरता है, फिर भी बच्चे में व्यक्तिगत भिन्नताएं होती हैं, बिल्कुल सत्य बात है। ठीक है, लेकिन हमसे इसमें क्या विकास परिपक्वन और अधिगम पर आधारित होता है, बिल्कुल सत्य बात है। विकास आनुवंशिकता और वातावरण के बीच सतत अन्योन्य क्रिया होती है, ये भी सत्य है। ठीक है, तो ये सभी हमारे क्या आ जाएंगे, सत्य है। चलिए क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे ट्वेंटी थ्री। कह रहा है कि बुद्धि एवं सृजनात्मकता में किस प्रकार का सहसंबंध पाया जाता है? बुद्धि एवं सृजनात्मकता में किस प्रकार का सहसंबंध, धनात्मक, ऋणात्मक, शून्य या ये सभी? तो ट्वेंटी थ्री का राइट आंसर क्या आ जाएगा? धनात्मक पाए जाते हैं। ठीक है, क्या पाए जाते हैं? धनात्मक संबंध पाए जाते हैं, न ऋणात्मक पाए जाते हैं, न शून्य पाए जाते हैं, न ही ये सभी। तो बुद्धि में जो बुद्धि एवं सृजनात्मकता में जो है धनात्मक संबंध पाए जाते हैं। आइए क्वेश्चन नंबर आप बता दीजिए ट्वेंटी फोर। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर देखिए क्या कह रहा है, कह रहा है कि लेव वाइगोत्स्की के अनुसार संज्ञानात्मक विकास का मूल कारण क्या था? लेव वाइगोत्स्की साहब के अनुसार जो है मूल कारण क्या था? 24। तो लेव वाइगोत्स्की के अनुसार जो विकास का मूल कारण था सामाजिक अन्योन्य क्रिया। क्या थी? सामाजिक अन्योन्य क्रिया हमारी क्या थी? यह मूल कारण थी। तो इसका बी पार्ट क्या आ जाएगा? बिल्कुल सत्य होगा। संतुलन, मानसिक प्रारूप, स्कीमिया, ये सब स्कीमा वाला जो था वो किसका था? पियाजे का था। ठीक है, स्कीमा बनना, इस बच्चे के दिमाग में स्कीमा बन जाता है तो यह किसने दिया था? यह जो है पियाजे ने दिया था। ठीक, समायोजन का भी उन्हीं का था। चलिए क्वेश्चन नंबर 25 बताइए, बालकों के सीखने में प्रेरणा को किस रूप में उपयोगी माना जाता है? जो बालकों के सीखने में प्रेरणा को किस रूप में उपयोगी, बालक के व्यक्तिगत व्यक्तिगतता का आदर, पुरस्कार एवं दंड, प्रशंसा एवं भर्त्सना या उपरोक्त में से सभी। बालक की व्यक्तिगत आदर को माना जाता है। ठीक है, क्या आ जाएगा 25 का? तो सभी होंगे, ए भी माना जाएगा, ए भी माना जाएगा, ए भी, उसकी पुरस्कार एवं दंड भी क्या है प्रेरणा के रूप में, प्रशंसा एवं भर्त्सना को भी। तो उपरोक्त में से हमारा क्या जाएगा? डी पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा। ठीक है, चलिए आगे आ जाइए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26 बताएंगे आप लोग। कह रहा है कि शिक्षण प्रक्रिया में, शिक्षण प्रक्रिया में निम्नलिखित में से किसका भली प्रकार ध्यान रखना चाहिए? बताइए, शिक्षण प्रक्रिया में निम्नलिखित में से किसका भली प्रकार ध्यान रखना चाहिए? विद्यार्थियों की सक्रिय सहभागिता, अनुशासन और नियमित उपस्थिति, गृह कार्य की जांच में लगन, विषय वस्तु की कठिनाई स्तर। बताइए 26 का राइट आंसर क्या आ जाएगा? विद्यार्थियों की सक्रिय सहभागिता हमारा क्या आ जाएगा? सक्रिय सहभागिता हमारा क्या आ जाएगा? राइट आ जाएगा। किस शिक्षण प्रक्रिया में निम्नलिखित में से किसका भली प्रकार ध्यान रखना चाहिए? तो विद्यार्थियों की सक्रिय सहभागिता का क्या करना चाहिए? ध्यान रखना चाहिए। चलिए आगे आते हैं, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन आप बताएंगे 27, क्वेश्चन नंबर 27 बताइए। जॉन डीवी, जो जॉन डीवी थे, समर्थित लैब विद्यालय के उदाहरण है। बताइए जॉन डीवी साहब समर्थित लैब के उदाहरण हैं किसके हैं? सामान्य बालक के, पब्लिक विद्यालय के, फैक्ट्री विद्यालय के, प्रगतिशील। तो हमेशा क्या है, जॉन डीवी साहब प्रगतिशील विद्यालय के, के लैब के क्या है उदाहरण है। ठीक है, तो डी इसका बिल्कुल सत्य। नेक्स्ट चलते हैं, डिसलेक्सिया, जो जब बच्चे के अंदर डिसलेक्सिया हो जाता है किससे संबंधित है? मानसिक विकार से, गणितीय विकार से। डिस्कैलकुलिया हमारा क्या होता है? गणितीय से होता है, पठन विकार से, व्यवहारिक क्या किससे? तो पठन विकार से। किससे? पढ़ने, पढ़ने में उसको प्रॉब्लम होती है। ठीक है, सा को क्या करता है? सा को क्या पढ़ता है? वाज पढ़ता है। ठीक है, ये जो स लिखा है इसको क्या पढ़ता है? वाज पढ़ता है। तो पठन विकार में उसको क्या रहती है? प्रॉब्लम रहती है। तो 28 का सी पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा। चलिए आगे आते हैं, क्वेश्चन नंबर आप बताएंगे कौन सा? 29, क्वेश्चन नंबर 29 देख लीजिए क्या कह रहा है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986 के अनुसार शिक्षा पर निवेश क्या इस राष्ट्रीय उत्पादन का प्रतिशत होता होना चाहिए? मतलब कह रहा है कि 1986 के अनुसार जो निवेश राष्ट्रीय उत्पादन का कितना प्रतिशत हम कहते हैं, छः परसेंट, दस परसेंट, चार परसेंट। देखिए इस तरह के भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो राइट आंसर क्या है, जीडीपी का छः परसेंट हम लोग यूज करते हैं, ठीक है, जीडीपी का छः परसेंट यूज करते हैं। तो राइट आंसर ए पार्ट बिल्कुल सत्य हो जाएगा, ठीक है। वीडियो को शेयर करते रहिए आप लोग, फटाफट वीडियो को क्या कर दीजिए, शेयर कर दीजिए। बताइए थर्टी, क्वेश्चन नंबर थर्टी क्या करा कर, प्रगतिशील बच्चों के लिए सबसे अच्छे शैक्षिक कार्यक्रम वे होते हैं जो उनके आक्रामक व्यवहार को क्या करते हैं, नियंत्रित करते हैं। बिल्कुल गलत बात है, ठीक है। उन्हें अधिगम न्यूनत-, न्यूनतम मानकों तक काम करने को प्रेरित करने के लिए उपहारों, उपहार की बात जहाँ कर रहा है वो हमारा निगेटिव होता है, निगेटिव पॉजिटिव वर्ड वाली क्लास हुई है, उसको आप लोग देख लीजिए, ठीक है। अगला क्या करा है, थोड़ा सा ब्लर है, एडजस्ट करिएगा। प्रत्यास्मरण के द्वारा ज्ञान की प्रवीणता पर बल देता है, उनके चिंतन, ये भी गलत है, ठीक है। उनके चिंतन को प्रेरित कर उन्हें विविध विचारों में व्यस्त रहने के अवसर की जहाँ बात करता है, अवसर की जहाँ बात करता है वो हमारा क्या होता है, पॉजिटिव होता है। तो राइट आंसर हमारा क्या आ जाएगा, डी पार्ट आ जाएगा। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और हमारी क्लास जो सुबह नौ बजे क्या हमारी CDP की क्लास चलती है, बारह बजे जो हमारी किस चीज़ की क्लास चलती है, Science, इसमें Science चल रही है, ठीक है, जिसमें हम विटामिन्स के, आज फिर हम लोग विटामिन्स का जो बचा हुआ पार्ट है उसको कवर करेंगे, ठीक है। और फिर हमारी जो किसकी क्लास बारह, फिर दो बजे हमारी जो है वीडियो के लिए चलती है, वीडियो, वीडियो री एग्जाम के लिए क्लास स्टार्ट हो गई क्योंकि उसका एग्जाम अट्ठारह जून को प्रस्तावित है, ठीक है। तो उसके लिए जीके Gs की क्लास स्टार्ट हो गई है, ठीक है, जीके Gs. फिर चार बजे, पाँच बजे आपको Hindi देखने को मिलती है, पाँच बजे Hindi देखने को मिलती है, ठीक है। और वीडियो की Hindi जो है आपको जो है अभी ग्यारह बजे देखने को मिल जाएगी, वीडियो के लिए Hindi जो है आपको ग्यारह बजे देखने को मिल जाएगी, ठीक है। और हमारी रात में जो है ईवीएस की क्लास होती है, ठीक। तो अब ज़्यादा Classes होंगी तो आप लोग वीडियो को शेयर करते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए, ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट और अपना प्यार बनाए रखिए। जय हिंद, जय भारत।